जम्मू में इस्थित मावैश्णो का पावन धाम तो बिश्व प्रिसिद्ध है जहां माता वैश्णो देवी के सोयंभू तीन मूर्तियां हैं जिनमें माकाली, शरश्वती और लक्ष्मी विराजमान हैं इन तीनों पिंडियों के समलित रूप को वैश्णो देवी माता कहा ठीक इसी तरह का एक मंदिर सतना के केंद्री जेल में कैदियों दोरा बनाया गया है, जिसे देखने के बाद लगता है जैसे हम सतना नहीं बलकि मावैश्णो के पावन धाम जम्मू कासमीर में हैं, मंदिर का स्वरूप मावैश्णो के पावन धाम के स्वरूप के जैसा ही बनाया है जिसमें गुफा के दौरा मंदिर के गर्भ ग्रह में प्रवेश किया जाता है मंदिर के पुजारी मुनियंद्र गौतम ने बताया कि जेल के अंदर ही माता वैशनों की स्वेंभू तीनों पिंडिया मिली थी जिन्हें तातकालिक जेल अधिचक उमेश गाधी और उनकी पतनी ने शारदीन और आत्री में विध्विधान से स्थापित किया और इनके मंदिर निर्माण को लेकर कार्योजना बनाई जिसके बाद यह सुनिश्चित किया गया कि मावैशनों का मंदिर जम्मू कास्मीर पर इस्थित मावैशनों के मंदिर की तरज पर ही बनाया जाएगा जिसके बाद कार्योजना सुरू की गई मावैशनों के इस अद्भुत मंदिर का निर्माण का चेल के कैदियों द्वारा किया गया है जिसमें मंदिर के ड्राइंग, डिजाइग, कॉंक्रीट वर्क, फिंसिंग, कलर सहित मंदिर के चारो और की बौंडरी वाल पर संपूर्ण रामायान का चित्रन किया गया है जो कैदियों द्वारा ही किया गया है जी मेरा नाम मुनेंद्र गौतम है, बरहने वालों बढ़ीग, अमर्टून का इस मंदिर का निर्माण किष्णे करवाया था और इसके पीछे क्या माननताय है माननताय है कि ये जेल के अंदर थी, जेल के अंदर ने यहां पीछ रखवा गया मानी अध्यक्ष उमेज गांधी बरिष्ट अधिच्छक हमारे जेल सपना के उनके दोरह इस्थापित किया गया और पूरा कारकार हमारे कैदियों नहीं करवाया है इसको हमारे पूरी मजदूर भाई कैदी लोग नहीं काम किया पत्थर नहीं पूरे जड़वाया उन्होंने जड़वाया गया अब आकिन के कारकरता समस्त वैपारिया हमारे जेल स्थाप के ही थे